नमस्कार दोस्तों, 8 अगस्त जो कि सोमवार है उस दिन है putrada ekadashi. जी हाँ, पुत्रदा एका-, Ekadashi जो है ये बच्चों से संबंधित होती है और ये सावन का आखिरी सोमवार भी है, मैं आपको याद दिला दूं। इसीलिए इस दिन पे आपको बच्चों से रिलेटेड कोई भी दिक्कत हो तो आप इसे भगवान के पक्ष में रख सकते हैं। जैसे आप विष्णु जी को येलो फूलों की माला अर्पण कर सकते हैं और महालक्ष्मी को गुलाब की माला, साथ में 5 कपूर आप अर्पित कर सकते हैं। मैं आपको याद दिला दूं कि क्योंकि ये Ekadashi है, इस दिन आपको चावल बिल्कुल नहीं खाने हैं, पर आप चावल का दान ज़रूर कर सकते हैं। इसके साथ ही क्योंकि ये दिन बच्चों से संबंधित है, तो या तो आपके बच्चे हैं और उन्हें कोई दिक्कत है, परेशानी है, तो वो आप दूर कर सकते हैं भगवान के पक्ष में इस चीज़ को रखकर, या आपके बच्चे नहीं हैं तो भी आप भगवान को इसके लिए प्रार्थना कर सकते हैं। कृष्ण जी के आगे आप बांसुरी अर्पण कर सकते हैं। कार्तिकेय जी जो शिव परिवार के हैं उनके आगे कोई छोटा खिलौना आप अर्पण कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप घर पर हैं तो आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते हैं। सत्यनारायण कथा करने के लिए भी ये दिन बहुत ही बढ़िया है। और आप कुछ ना कर सके तो ओम नमः शिवाय का जाप, विष्णु जी का जाप और आप उपवास भी ज़रूर कर सकते हैं Ekadashi और सोमवार का। नमस्कार।